एक मूवी देखने किसी सिनेमा में जाएँ और कभी वहाँ से वापस ही ना आ पाए। कुछ ऐसा ही हुआ था आज से तकरीबन 20 साल पहले जून उन्नीस सौ सत्तानवे को। ये वही दिन है जब BORDER film रिलीज़ हुई थी, जिसे हर सिनेमा घर में लगाया गया था। उन्हीं में से एक था दिल्ली का uphaarcinema, जहाँ पे फ़र्स्ट शो को देखने हज़ारों की भीड़ जमा हुई थी। पर शो शुरू होने से पहले सिनेमा के दो ट्रांसफार्मर में कुछ गड़बड़ी आ गई। स्टाफ ने इस गड़बड़ी को जुआड़ू तरीके से ठीक कर दिया ताकि आज का शो कैंसिल ना हो। लेकिन शाम होते होते जुआड़ अपने रंग दिखाने लग गया। एक शॉर्ट सर्किट हुआ बेसमेंट में, जिसकी चिंगारी से पहले तो पार्किंग में आग लग गई, उसके बाद धुआँ जाकर हॉल में इकट्ठा होने लगा। और वेंटिलेशन ना होने की वजह से बहुत से लोग इस बात से अनजान थे कि असल में ये क्या हो रहा है। लेकिन कुछ देर बाद जब लाइट जाने की वजह से अंधेरा हो गया तो लोग इधर से उधर भागने लगे। कुछ ही पलों में पूरे थिएटर में आग पकड़ ली और अंदर से चीखने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी जो आज 20 साल बाद भी वहाँ के लोगों को सुनाई देती है। लेकिन जब तक दमकल की गाड़ियाँ आई, तब तक सत्तर लोगों ने अपनी जान गंवा दी, जिसमें से छह महीने का एक बच्चा भी था। और उस दिन के बाद आज तक वो सिनेमा हॉल बंद करके रखा हुआ है, लेकिन आज भी बेगुनाहों को उनका इंसाफ नहीं।